लेकिन एक कहावत हमने सुनी थी कि रोम जल रहा था, नीरो बंसी बजा रहा था, करोड़ों लोगों का पैसा डूब रहा था, अडानी का महाघोटाला सामने आया था और नरेंद्र मोदी जी जांच कराने से भाग रहे थे। नरेंद्र मोदी जी की सरकार ऊपर से लेकर नीचे तक भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी हुई है। नरेंद्र मोदी जी की सरकार अडानी के साथ मिलकर देश की संपत्तियों को नीलाम कर रही है, औने पौने दामों में बेच रही है। आज माननीय सर्वोच्च न्यायालय का अडानी के मामले में एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला आया है। वो फैसला जहां एक ओर सराहनीय फैसला है, अडानी की घोटाले की छह सदस्यीय समिति बनाने को, को बनाकर जांच कराने का फैसला है, उस समिति में पूर्व न्यायाधीश को शामिल करके जांच कराने का फैसला है। वहीं दूसरी तरफ यह सुप्रीम कोर्ट का फैसला नरेंद्र मोदी जी की सरकार पर जोरदार तमाचा है। 140 करोड़ लोगों ने चुनकर भारत का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बनाया। पूरा विपक्ष एक स्वर में मांग कर रहा था कि दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला है अडानी घोटाला, कॉर्पोरेट जगत का सबसे बड़ा घोटाला है अडानी घोटाला, एलआईसी में करोड़ों लोगों का पैसा डूब रहा है, एसबीआई में करोड़ों लोगों का पैसा डूब रहा है। प्रधानमंत्री जी जेपीसी से जांच कराइए। पूरे सदन के सत्र के दौरान हम लोग एक ही मांग करते रहे, लेकिन एक कहावत हमने सुनी थी कि रोम जल रहा था, नीरो बंसी बजा रहा था, करोड़ों लोगों का पैसा डूब रहा था, अडानी का महाघोटाला सामने आया था और नरेंद्र मोदी जी जांच कराने से भाग रहे थे, जांच कराने के लिए तैयार नहीं थे, जेपीसी बनाने के लिए तैयार नहीं थे। इसके पीछे कारण क्या है? इसके पीछे कारण बहुत ही साफ है, जो पहले दिन से मैं कह रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ऊपर से लेकर नीचे तक भ्रष्टाचार में आकंठ डूबी हुई है। नरेंद्र मोदी जी की सरकार अडानी के साथ मिलकर देश की संपत्तियों को नीलाम कर रही है, औने पौने दामों में बेच रही है।
मोदी जी ने अडानी को कोयला दे दिया, गैस दे दिया, बिजली दे दिया, पानी दे दिया, सड़क दे दिया, स्टील दे दिया, सीमेंट दे दिया, सीपोर्ट दे दिया, एयरपोर्ट दे दिया। यानी अगर पाताल में चले जाइए तो कोयला और गैस अडानी को दे दिया, आकाश में चले जाइए तो जहाज अडानी को दे दिया, आकाश से लेके पाताल तक सब कुछ अडानी को दे दिया, सब कुछ अडानी को दे दिया। और इतना ही नहीं रुके, ढाई लाख करोड़ रुपए का कर्जा दे दिया। जब घाटा होने लगा व्यवसाय में तो चौरासी हजार करोड़ का कर्जा माफ कर दिया। और उस अडानी ने क्या किया, अपने भाइयों के साथ मिलकर सैकड़ों फर्जी कंपनियां पूरे देश में और दुनिया में खोलने का काम किया। सैकड़ों फर्जी कंपनियां तमाम टैक्स हेवन कंट्रीज में, मॉरिशस और कैरेबियाई देशों में खोलने का काम विनोद अडानी ने किया, जो इसका भाई है अडानी का। और अकेले मॉरिशस का मैं बता रहा हूं, अकेले मॉरिशस एक पते पर छह फर्जी कंपनियां खोली गईं। उन छह फर्जी कंपनियों की आमदनी का जरिया क्या है मालूम नहीं, लेकिन उन छह कंपनियों के माध्यम से भारत में अडानी की कंपनी में बयालीस हजार करोड़ रुपए लगाया गया। बयालीस हजार करोड़ रुपए। क्या कर रही थी सेबी जब यह काला धन लग रहा था? क्या कर रही थी ईडी, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट क्या कर रहा था जब यह काला धन अडानी की कंपनियों में लग रहा था? सेबी इसलिए कार्रवाई नहीं कर पाती क्योंकि सेबी में अडानी का समधी बैठा हुआ है। और माननीय सर्वोच्च न्यायालय से मैं यह भी अनुरोध करना चाहूंगा कि आपने सेबी से भी जांच की रिपोर्ट मांगी है, कम से कम उसके रिश्तेदार को उसमें शामिल ना किया जाए। वो रिश्तेदार अगर जांच करेगा तो कैसी जांच रिपोर्ट बना के देगा, यह समझा जा सकता है, क्योंकि सेबी तो खामोश रही है। अनाप शनाप पैसे दुनिया के देशों से काला धन, हजारों लाखों करोड़ रुपए अडानी की कंपनी में आ रहा था, सेबी देख नहीं पाई, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज पे नजर रखने की जिम्मेदारी तो सेबी की है, क्योंकि वहां पर हो रहे किसी घोटाले घपले को देखने की जिम्मेदारी सेबी की है। अगर शेयर ओवर वैल्यू हो रहा था, मुनाफा ना होने के बावजूद शेयर के दाम अचानक बढ़ रहे थे, तो सेबी ने क्यों उस समय जांच नहीं की?
एलआईसी का करोड़ों रुपए डूब गया, हजारों करोड़ रुपए डूब गया। एसबीआई ने हजारों करोड़ का कर्जा दे रखा है। आज जिन लोगों का पैसा एलआईसी में बुढ़ापे के पेंशन के लिए, बीमारी के लिए, बेटी की शादी के लिए लगा है, वो सारे लोग चिंतित हैं। जिन लोगों ने एसबीआई में पैसा जमा कर रखा है, वो सारे लोग चिंतित हैं। और बैंक मोदी जी डुबाना चाहते हैं, इसका एक ही प्रमाण है कि इन्होंने कहा है, भले ही आपका करोड़ों रुपए बैंकों में जमा हो, लेकिन नया कानून मोदी जी ने बना दिया, वापसी सिर्फ पांच लाख रुपए मिलेगा। भले ही बेटी की शादी के लिए आपने बीस लाख जमा किया हो, बेटी की शादी की तारीख आ गई, बैंक डूब गया, तो मोदी जी सिर्फ आपको पांच लाख रुपए देंगे और कहेंगे अपना रास्ता नापो। यह कानून बन गया, नया कानून बन गया। कोई भी बैंक डूब जाए, क्योंकि मोदी जी जानते हैं कि अपने दोस्त को उन्होंने अनाप शनाप फायदा पहुंचाया है, देश के बैंक डूबेंगे, देश के बैंक डूबेंगे। नया कानून कहता है पांच लाख से ज्यादा नहीं मिलेगा। तो इसलिए यह जो फैसला है, यह भारत की सरकार के ऊपर एक जोरदार तमाचा है। और जांच एजेंसियों का दुरुपयोग विपक्ष के लोगों का गर्दन दबाने के लिए तो करते हो मोदी जी, अपने दोस्त अडानी को बचाने के लिए उन सारी जांच एजेंसियों को काल कोठरी में बंद कर देते हो, उस पर कार्रवाई नहीं करते हो। यह भी पूरे देश ने देखा। हमारी जेपीसी की मांग, सदन में आवाज उठाना या सदन की प्रक्रिया में आवाज उठाने का मौका न मिलने पर सदन पे नारे लगाना और बाधित करना सौ प्रतिशत सही था। यह बात आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले से साबित हो गई। और मैं फिर से कहना चाहता हूं, यह कॉरपोरेट जगत का और दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला हुआ है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के संरक्षण में उनके मित्र अडानी ने किया है। इसकी जांच की परतें खुलनी चाहिए। और जेपीसी की जो हमारी मांग है, क्योंकि सदन सर्वोच्च है, पार्लियामेंट सर्वोच्च है, जेपीसी की जो हमारी मांग है उस जेपीसी के माध्यम से जांच होगी तो बहुत सारे और सच और तथ्य सामने आने में मदद मिलेगी। पहली बात तो यह अडानी को लेकर मामला था। दूसरा एक और महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, जो स्वागत योग्य फैसला है, जो इतिहास के पन्नों में दर्ज किया जाएगा सर्वोच्च न्यायालय के नाम से, वो है चुनाव आयोग के गठन की प्रक्रिया को निर्धारित करने का फैसला। अब प्रधानमंत्री जी, विपक्ष के नेता और मुख्य न्यायाधीश तय करेंगे चुनाव आयोग में कौन बैठेगा।
आप बताइए, चुनाव आयोग तब तक इंतजार करता है जब तक प्रधानमंत्री जी की रैलियां ना हो जाएं, योजनाओं की घोषणाएं ना हो जाएं। चुनाव आयोग तब तक इंतजार करता है जब तक गृह मंत्री जी की रैलियां और सभाएं ना हो जाएं, और ये सब कुछ देखकर चुनाव की तारीखों का ऐलान करते हैं। यानी कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर लंबे समय से आवाज उठ रही थी और आज ये जो फैसला आया है कि लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी का एक मेंबर होगा, प्रधानमंत्री जी स्वयं होंगे और मुख्य न्यायाधीश जी होंगे, वो लोग मिलकर चुनाव आयोग का गठन करेंगे। ये एक अच्छा बेहतरीन फैसला है और इससे चुनाव आयोग की निष्पक्षता को कायम रखने में, भारत के लोकतंत्र को मजबूत करने में, भारत के संविधान को मजबूत करने में मदद मिलेगी।